देखो क्वेश्चन नंबर थ्री क्या बोल रहा है, एक सम, कोई सम है, प्रिंसिपल मान लेते हैं, वो चार साल में कितना हो गया, टू नाइन टू एट टू, ठीक है, दस परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट है। कितने रेट ऑफ इंटरेस्ट है, दस परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट है। अब अपन को उसी सम पे, मतलब जो प्रिंसिपल है, रेट वही रेट मतलब टेन परसेंट है, टाइम वही जो पहले लग रहा था चार साल, simple interest बताना है, ठीक है। तो पहले अपन को प्रिंसिपल निकालना पड़ेगा। अच्छा, दस परसेंट के केस में क्या होता है, तो आप बोलो सर दस परसेंट के केस का मतलब है दस रुपये ग्यारह रुपये हो जाएंगे एक साल में। तो चार साल में क्या होगा, इसकी पावर चार कर दो, इसकी पावर चार कर दो, दस की पावर चार करने का मतलब एक हज़ार और ग्यारह की पावर चार करने का मतलब वन फोर सिक्स फोर वन, ठीक है। तो ये क्या आ गया अपने पास, वन फोर सिक्स फोर वन, ग्यारह साल के बाद, चार साल के बाद अमाउंट की वैल्यू, ठीक है। यहाँ से अगर अपन देखें four one four six four one, ये इसका कितना है, तो आप बोलो सर ये साफ साफ डबल दिख रहा है। डबल क्यों दिख रहा है, देखो वन इंटू टू टू, चार दूनी आठ, छः दूनी बारह की एक, चार दूनी आठ और एक नौ और दो एकम दो, ठीक है। ये इसका डबल दिख रहा है, तो प्रिंसिपल भी इसका डबल हो जाएगा। इसका डबल मतलब दो हज़ार रुपये, बीस हज़ार रुपये है ना। प्रिंसिपल ये आ गया, रेट कितना है टेन परसेंट, टाइम फोर ईयर, ये simple interest हो गया। Simple interest कैलकुलेट कर लेते हैं सिंपल से, दो जीरो से ये दो जीरो कट गई, ठीक है, चार दूनी आठ हज़ार, आठ हज़ार क्या आ गया अपना simple interest, आठ हज़ार रुपये अपना simple interest आ गया, ठीक है।